नमस्कार, आप देख रहे हैं Big Fight live और आपके साथ में विजेंद्र सोलंकी। चुनावी साल है तो यह भी बताया जाएगा कि क्या किया है और यह भी बताया जाएगा कि कितना किया है। कल विधानसभा में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अभिभाषण पर जवाब देते हुए जो आंकड़े पेश किए, उन आंकड़ों ने गहलोत सरकार के इन चार सालों का लेखा जोखा तो पेश किया ही, साथ ही यह भी बता दिया कि bjp सरकार के चार सालों के मुकाबले उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही। स्कूल, शिक्षा, ग्रामीण विकास, मेडिकल एजुकेशन, सड़क, हेल्थ, फसल बीमा, बिजली बिल, इसके अलावा कनेक्शन, खेत तारबंदी, नई तहसील, नई उप तहसील, हर आंकड़े को bjp राज से तुलना कर बताने की कोशिश की गई कि जैसे ही Rajasthan में हुकूमत बदली, जमीनी हकीकत बदल गई। लेकिन क्या यह बदली हकीकत हुकूमत को सत्ता वापसी करा पाएगी? आज बात इस मुद्दे पर की, ये जो आंकड़े हैं वो क्या कहते हैं।
आज हम देश के अंदर जीडीपी के अंदर नंबर दो पे आ गए हैं। परफॉर्मेंस बीट वाला मॉडल पूरे देश दुनिया में चला गया। हम उम्मीद करते हैं कि जो केरल में हुआ वही Rajasthan में होगा, सरकार रिपीट हमारी होगी।
इस मुद्दे पर बात करने के लिए बेहद खास पैनल हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ मौजूद हैं congress प्रवक्ता आरसी चौधरी जी, bjp प्रवक्ता राखी राठौड़ जी, राजनीतिक विश्लेषक योगेंद्र गुप्ता जी और हमारे वरिष्ठ सहयोगी नरेश शर्मा जी। राखी राठौड़ जी, शुरुआत आपके साथ, क्योंकि आंकड़े congress ने पेश किए हैं, तो जरा बताइए इन आंकड़ों में आपको कुछ लगता है कि कुछ गलत है या लग रहा है जो आंकड़े हैं वो सौ फीसदी सही है?
देखिए, हुकूमत से हकीकत तक का आपने स्लोगन लिया है, लेकिन हकीकत तब नजर आती जब जमीनी हकीकत की बात करते, जब आंकड़े टोटलिटी में पेश किए जाते। हर सरकार की अपनी अपनी प्राथमिकता होती है और उस हिसाब से वो काम करते हैं। टोटल काम जनहित में कितना पहुंच रहा है वो इंपॉर्टेंट है। और ये हमारी जो देश की पहली प्रधानमंत्री जी थी, उन्होंने कहा था कि कोई भी विकास तब तक पूरा नहीं है जब तक कि आदमी जनता वहां की महफूज फील ना करे। और मैं सबसे पहला सवाल कहना चाहती हूं कि इस टेबल के अंदर जो टेबल हमारे मुख्यमंत्री जी ने दी, उसमें जरा जो आपराधिक गतिविधियां, जो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति है उसके बारे में भी बताते, क्योंकि विजेंद्र जी आप भी मानेंगे इस बात को कि जब तक कि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति ठीक नहीं होगी तब तक कोई सा भी कैसा भी लेवल का विकास कर लो, लेकिन वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा। आज गोलीबाजी की बात करो तो लगातार गोलीबारी हो रही है, कल चित्तौड़ में हुई, उससे पहले धौलपुर में, उससे पहले जोधपुर के अंदर लगातार गैंग्स जो हैं वो यहाँ पे सक्रिय हैं। महिलाओं की एनसीआरबी की रिपोर्ट भी तो पेश करनी थी। हम टोटलिटी की बात करते हैं और ठीक है कंपैरिजन होना चाहिए, कंपैरिजन कीजिए।
मैम भूल गए शायद, आप भूल गए शायद, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कंपैरिजन किया था कि गुजरात के साथ कंपैरिजन किया था कि दुष्कर्म के अलावा बाकी मामलों में बाकी तरीकों के भी तो अपराध होते हैं ना मैम, उन अपराधों में गुजरात कहाँ है, उन अपराधों में मध्य प्रदेश कहाँ है, उन अपराधों में यूपी कहाँ है, उन्होंने कंपेयर किया था।
जी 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 जी। बिल्कुल। बिल्कुल कंपैरिजन होना चाहिए। और कंपैरिजन ये है कि यूपी के अंदर इसी इसी आधार पे हम वापस आए।
मैं ये पूछ रहा हूं मैम, जो आंकड़े कल पेश किए, जो आंकड़े कल पेश किए वो बेहद चौंकाने वाले हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि bjp के राज में सिर्फ एक कृषि कॉलेज खुला, अब बयालीस खुल गए।
जी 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 सबसे पहले पॉइंट पे आइए आप। नहीं नहीं, आप आप सबसे पहले पॉइंट देखिए विजेंद्र जी, एक पहले पॉइंट पर आइए।
जी
जब ये ये पहला पॉइंट जो है वो स्कूलों का है, उसमें मैं ये पूछना चाहती हूँ उस उस पॉइंट को ये स्किप कर गए जिसमें सेकेंडरी से सीनियर सेकेंडरी में कन्वर्ट किया, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने 6500 स्कूल्स को इस तरह से अपग्रेड किया था।
ठीक, जी
और मोटी बात ये देखिए, अपग्रेड करने की जहां तक बात है, विधानसभा अध्यक्ष कल ही शायद विधानसभा में कह रहे थे कि half literacy is more harmful than harmful than full literate.
जी
तो बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, हम स्कूल कॉलेजेस खोल रहे हैं, लेकिन वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर की हम बात करें, यूनिफॉर्म तक पहुंचा ही नहीं है।
नहीं, वो वाकई में भूल गए, वो ये भी भूल गए कि एकीकरण और समानीकरण के तहत कितने स्कूलों को बंद किया गया था। आपके कॉलम में वो भी नहीं लिखा गया है, bjp के कॉलम में उन्होंने अपने कॉलम अपने कॉलम में वो भी नहीं लिखा कि अंग्रेजी मीडियम के कितने स्कूल खोल दिए उन्होंने, पहले कॉलम में वो भी मिस किया है congress ने।
बिल्कुल हाँ, लेकिन देखिए जो बंद किए इन्होंने कहा था हम चालू करेंगे। विजेंद्र जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल 1700 1700 खोले हैं, लेकिन उनकी क्या स्थिति है? अंग्रेजी स्कूल के जो टीचर्स हैं उसकी एक भी क्या भर्ती हुई है क्या?
जी
कोई भर्ती नहीं हुई है। और देखिए इन्होंने आने से पहले ये कहा था कि 20,000 स्कूल जो भारतीय जनता पार्टी ने मर्ज किए उनको हम वापस खोलेंगे। कितने खोले?
जी
266। इसका मतलब वो डिसीजन ठीक था, यानी जहां पर कोई टीचर नहीं हो, जहां पे कोई स्टूडेंट नहीं हो, उसको मर्ज करके अगर सरकारी पैसे को बचाया जाए तो निश्चित तौर पे ठीक होगा।
जी नहीं, लेकिन मैम जनता तक ये काम तो पहुंच रहा होगा भाई। एक हजार आयुष हेल्थ वेलनेस सेंटर खुल गए हैं, bjp के राज में जीरो थे जो आंकड़े बता रहे हैं।
हाँ, तो जनता जनता क्लिनिक की भी तो बात कीजिए। जनता क्लिनिक का इन्होंने कितनों का कितनों का वादा किया और 38 खोल पाए, जिसमें से 106 करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट से मिले थे।
जी ठीक है, ठीक है।
तो टोटलिटी टोटलिटी में दीजिए ना पिक्चर को आप।
आरसी चौधरी जी, क्या मुख्यमंत्री ने कल जो आंकड़े पेश किए ये दरअसल वो विजन है जिसके जरिए हुकूमत वापस लौट आएगी?
विजेंद्र जी, निश्चित रूप से आपने महत्वपूर्ण बात कही, क्योंकि एक तरफ देश का जो नेतृत्व है वो छद्म राष्ट्रवाद, सांप्रदायिक ध्रुवीकरण, झूठ और जुमलों के आधार पर देश की राजनीतिक भावनाओं को आहत करके और अपनी तरफ जो ध्रुवीकृत करने का काम करते हैं, दूसरी तरफ नियति, नीति और नेतृत्व जनता के बीच में किए हुए वादे और उनके जनता के बीच में लेखा जोखा रख के इस देश के अंदर Rajasthan एक नई नजीर पेश करना चाह रहा है। माननीय मुख्यमंत्री ने सदन के पटल पे उन सब मुद्दों पे जो भारतीय जनता पार्टी ने प्रश्न उठाए उनका जवाब दिया और ये Rajasthan आपके माध्यम से ऐसे जैसे जो चैनल है उनके माध्यम से देश के अंदर नजीर पेश करेगा, क्योंकि चुनाव जनता के मुद्दों पे होना चाहिए।
जी
शिक्षण संस्थान जहां पे हर समाज और हर वर्ग का बच्चा जाता है, हर हॉस्पिटल जहां पे हर व्यक्ति इलाज देता है, वो सड़क जहां पे हर व्यक्ति जी।
ठीक है सर, मुझे एक सवाल का जवाब मैं चाहूंगा आप दें, क्योंकि इसमें ऊपर लिखा है, ठीक है सर, इसमें ऊपर लिखा है आरसी चौधरी जी, इसमें सबसे ऊपर लिखा है bjp के चार साल वर्सेस congress के चार साल। सर bjp ने तो पांच साल राज किया, अब मुझे बताइए चार साल शुरुआती चार साल हैं या पहला साल छोड़ के चार साल हैं, बीच के चार साल हैं, चार साल कौन से हैं? एक साल मिस है इसमें।
देखिए विजेंद्र विजेंद्र जी, मैं कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी के सामने जब तुलनात्मक रूप से जब हमने चार साल पूरे कर रहे हैं, चार साल पूरे करने के बाद में जब लेखा जोखा रखना है तो समय के साथ में तुलनात्मक आप, आप आंकड़े पेश करेंगे।
जी तो ये पहले चार साल हैं।
तो एनसीआरबी की भी पेश करें,
ठीक है, वो सुन लीजिए,
जी
सारे डेटा पेश करें सर।
सुन लीजिए। और जो अंतिम जो वर्ष की बात है, अंतिम वर्ष में भी उन्होंने मुद्दे उठाए, सदन के पटल पे सब लोगों ने चर्चा देखी होगी।
जी
और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूंगा Rajasthan के तमाम लोगों को, माननीय मुख्यमंत्री जी का सदन के अंदर वो जवाब देखिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं के मुंह पे थूक जम गया, कोई भी एक व्यक्ति बोल नहीं पाया, क्योंकि इन्होंने Rajasthan को शर्मसार करने में कोई कमी नहीं
जी जी।
विजय जी डेटा पे बात कीजिए ना, ऐसे
छोड़ी, क्योंकि जो आंकड़े
जी
भाषण नहीं सुनना है सर, ये तो ये तो वही
उन्होंने रखे थे, जो बातें उन्होंने
सर, बिल्कुल
बात सर, डेटा पे
रखी थी, जो
मैम बिल्कुल नहीं सुनना है।
बात कीजिए, डेटा पे
आरसी चौधरी
उन्होंने कानून लेके,
बात कीजिए, डेटा पे बात कीजिए सर।
जी, आरसी चौधरी जी, आप ये कह रहे हैं।
इनसे पूछिए दूध योजना जो अन्नपूर्णा योजना थी कितने सालों तक बंद रखी ये बताइए।
जी
बच्चों को क्या दूध इंपॉर्टेंट नहीं था? चार साल बाद चालू करिए आपने, आपने इंदिरा रसोई चालू करी, अन्नपूर्णा रसोई बंद करके कितने ढाई साल बाद।
जी
किसानों की सब्सिडी दस हजार रुपए जो मिलती थी उसको भी ढाई साल बाद चालू किया। चिरंजीवी योजना आपने ढाई साल बाद चालू की।
जी
देखिए बहुत सारी ऐसी योजनाएं, किसान कलेवा योजना हटा दी, नंदी गौशाला हटा दी।
अब देख लिया, देख लिया, ये bjp के नेता को आपने हाँ
डेटा पे बताइए, डेटा पे बताइए,
मैम रुकिए ना, रुकिए ना एक
डेटा
भाषण मत दीजिए,
मिनट
बता दूंगा, डेटा हम
डेटा पे
नरेश जी,
अब अवसर
बताइए,
ठीक
दीजिए, अवसर दीजिए, मेरे को
बताइए बताइए।
है, दोनों रुकिए।
अवसर दीजिए, अब प्लीज प्लीज मुझे अवसर दें, प्लीज मुझे अवसर दें।
नरेश जी, मैं मेरे पास दो डॉक्यूमेंट है सर, मेरे पास दो डॉक्यूमेंट है। एक bjp की तरफ से कहा जा रहा है कि भाई हमने किसानों को ढाई लाख कृषि कनेक्शन दे दिए और इस वित्तीय वर्ष की समाप्ति तक तीन लाख पिछहत्तर हजार कृषि कनेक्शन दे देंगे, ये भी एक bjp का है। और कल जो मुख्यमंत्री ने पेश किया उसमें बताया कि भाई congress bjp ने एक लाख सतहत्तर हजार दो सौ छब्बीस कृषि कनेक्शन दिए और हम तीन लाख सत्ताईस हजार चार सौ उनसठ बिजली कनेक्शन देंगे। अगर उनके तीन लाख पिछहत्तर हजार से कंपेयर करें तो लगभग बराबर है। इनमें से कौन सा आंकड़ा सही, कौन सा गलत? नरेश जी।
देखिए विजेंद्र, आंकड़ों की लड़ाई जो है वो सदन में कल शुरू हुई थी और चूंकि चुनावी वर्ष है तो ये आंकड़ों की लड़ाई अभी जारी रहेगी। जहां तक कौन सा सही है कौन सा गलत है तो अभी तो कई अपडेट इसमें देखने को हमें मिलेंगे, लेकिन बड़ी चीज़ ये है कि पहली बार कल ऐसा देखने को मिला कि एक आ, सरकार ने जो काम किया उसको सदन के माध्यम से जनता तक पहुंचाने का प्रयास मुख्यमंत्री ने किया था। ये क्यों किया, इसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि पिछले अगर हम बजट को देखें तो जब भी नेता प्रतिपक्ष का भाषण होता है तो वो अपने सरकार की तुलना करते हैं इस सरकार के कामकाज से।
जी।
तो इस बार पहली बार ये हुआ था कि जब नेता प्रतिपक्ष ने तो ये तुलना नहीं की, लेकिन मुख्यमंत्री वो आंकड़े लेके आए थे। हालांकि इनमें दावे रहेंगे, अभी भाजपा के जो नेता हैं वो यहाँ कह रहे हैं, congress के नेता।
जी अच्छा, बड़ी बड़ा कारण ये तो नहीं कि तुलना इसलिए नहीं क्योंकि मुख्यमंत्री ने जो तुलना की, अगर उस तरीके की तुलना नेता प्रतिपक्ष करते तो फिर समस्या उन्हीं के लिए खड़ी होती।
देखिए, समस्या तो दोनों दलों के लिए ही खड़ी रहती है जब आंकड़ों की बात की जाती है, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि जो आंकड़े हैं उसके अनुसार जो आपने सवाल अभी किया कि कौन से चार साल की बात कर रहे हैं, अभी एक साल और बाकी है और एक साल की तुलना भी और होगी, आखिरी वर्ष की तुलना होगी।
जी
ऐसे में आंकड़ों की लड़ाई तो चलती रहेगी, लेकिन बड़ी बात यह है कि घोषणाएं हुई है, इन घोषणाओं की क्रियान्विति का जो अभी सवाल उठाया है उसको लेके भी जो है एक आंकड़ा पेश होना ही चाहिए कि क्रियान्विति कितनी हुई है, काम कितने हुए हैं।
जी।
घोषणा अपनी जगह है और काम कितनी जगह होते हैं ये भी महत्वपूर्ण है।
जी
लेकिन अब जिस तरह से कल आक्रामकता दिखाई थी मुख्यमंत्री ने और जिस तरह से आंकड़े पेश किए थे, उससे ये लगता है कि जो आपने कहा कि हुकूमत को कैसे वापस इसको रिटर्न किया जाए, कैसे उसको प्राप्त किया जाए, तो उसकी कोशिश है और उसकी कोशिश करने के लिए भाजपा से इसी तरह की आक्रामक लड़ाई की ज़रूरत है।
जी
congress को लगता है कि वही जो लड़ाई है वो शुरू की है।
ठीक है योगेंद्र जी, क्योंकि rahul gandhi की यात्रा अभी संपन्न हुई और उसमें दो बड़े मुद्दे थे, एक महंगाई और एक बेरोजगारी। Rajasthan में महंगाई और बेरोजगारी, इसको लेकर कल आंकड़े कुछ नहीं थे।
क्या ये भी होने चाहिए थे?
देखिए विजेंद्र जी, जहां तक आंकड़ों का सवाल है और पिछले कुछ समय से आप देख रहे हैं कि जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं वो आंकड़ों को लेकर के और सत्ता को रिपीट होने को लेकर थोड़े से आक्रामक हैं। आपको उसका राजनीतिक गणित समझना चाहिए। जिस तरीके से बार बार ये मुख्यमंत्री के लिए कहा जा रहा है कि उनके नेतृत्व में कभी सरकार रिपीट नहीं होती, कभी तिरपन सीट आती है और उसके बाद इक्कीस सीट आती है, उनके अपने लोग उन पर सवाल खड़े कर रहे हैं। तो ऐसे में अशोक गहलोत इस समय कर ये रहे हैं कि वो आक्रामक तरीके से आंकड़ों को पेश करते हुए बता रहे हैं कि जो मेरा शासन और भारतीय जनता पार्टी के जो पिछला शासन था उससे कई गुना ज्यादा बेहतर है और ये हमारी सरकार को रिपीट होना चाहिए।
नहीं, वो वैसे भी टारगेट कर चुके हैं ये कहते हुए कि जब मैं प्रदेश अध्यक्ष था तो एक सौ चौवन भी आई थी, एक सौ छप्पन सीटें आई थी।
अब हाँ, एक सौ छप्पन सीट उन्होंने कहा है और उसके बाद डोटासरा ने कहा कि हम दो सौ सीट का टारगेट कर रहे हैं, दो सौ सीट लेके आएंगे, मतलब बाकी भारतीय जनता पार्टी को जीरो कर देंगे।
जी।
लेकिन यहां भारतीय जनता पार्टी की समस्या क्या है कि भारतीय जनता पार्टी में आंतरिक विरोध इतना ज्यादा है आपस के अंदर कि उन आंकड़ों को लेकर के जिस पुरजोर तरीके से अगर उनको लगता है कि आंकड़े गलत हैं तो उन आंकड़ों को लेकर जिस पुरजोर तरीके से उनको काउंटर करना चाहिए, काउंटर हो नहीं रहा है।
जी।
भाई अगर आपका इतना ही आपको लगता है कि सारे आंकड़े फर्जी हैं, आपको लगता है कि धरातल पर बिल्कुल शून्य हैं और आंकड़े सिर्फ कागजी हैं, तो अल्टीमेटली आंकड़े विधानसभा में पेश किए जाते हैं, उनका जो अमाउंट है पेश किया जाता है।
जी।
आप श्वेत पत्र लेके क्यों नहीं आते? एक एक आंकड़े को लेकर आप सड़क पर क्यों नहीं उतरते? तो भारतीय जनता पार्टी भी काउंटर जिस तरीके से करना चाहिए उस तरीके से कर नहीं रही है।
जी।
तो उनको देखिए चुनावी वर्ष है, निसंदेह अशोक गहलोत को अपना अधिकार है, वो अधिकार है अपना, उस अधिकार का उपयोग कर रहे हैं और आंकड़े पेश कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की ड्यूटी ये बनती है कि बजाय सिर्फ टीवी चैनल पे बहस के ये पुरजोर विरोध करने के, अगर उनको लगता है कि वाकई में ये है तो उनको जनता के बीच जाना चाहिए, आंकड़े पेश करना
जी। ठीक है राखी राठौर जी,
जी जी जी
चाहिए और आवाज को उठाना चाहिए।
ये तो मैम बिल्कुल वाजिब बात है कि अगर मुख्यमंत्री ने आंकड़े कल पेश किए और वाकई में bjp को अगर इस पर ऑब्जेक्शन था या लगा कि उन्होंने अपना पक्ष दिखा दिया और वो उपलब्धियां बताई नहीं गई जो bjp राज में congress के वर्तमान राज से ज्यादा रही, तो किसी को तो फ्रंट फुट पर आना चाहिए था।
जी। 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 जी।
अगर अध्यक्ष आते, नेता प्रतिपक्ष आते, उपनेता प्रतिपक्ष आते या कोई और आता, क्यों नहीं आया कोई?
बिल्कुल। देखिए विजेंद्र जी, ये जो कल बात हुई है वो लास्ट में अभिभाषण हुआ, अभी जो हुआ मुख्यमंत्री जी का हुआ, और उसके बाद में विधानसभा 10 तारीख को फिर से स्टार्ट होगी। विधानसभा में निश्चित तौर पे इसका जवाब देंगे, वैसे ही जवाब देंगे जैसे गुरुकुल यूनिवर्सिटी की पोल खोली थी, वैसे ही भारतीय जनता पार्टी इनकी पोल खोलेगी जिस तरह के गलत आंकड़े इन लोगों ने दिए हैं। और मुख्यमंत्री जी इतनी बातें समझा रहे हैं, भरत सिंह जी को क्यों नहीं समझा देते हैं, विश्वेंद्र सिंह जी को क्यों नहीं समझाते थे कि सड़कें बहुत अच्छी हैं, सचिन पायलट जी को क्यों नहीं समझाते हैं कि आपने बहुत अच्छा काम किया है।
जी।
तो बेसिकली जब अपने ही विधायकों को नहीं समझा पा रहे हैं तो जनता क्या समझेगी?
मैम वो तो जनता को समझा रहे हैं कि देखिए आपके लिए कितना काम किया है, जनता को समझा लेंगे वो।
इसीलिए नहीं, अपने लोगों को समझा दे, पहले घर में तो समझा दे। संयम लोढ़ा जी कह रहे थे ना कल कि आरपीएससी में कैसा कर लिया आपने काम, आपने ऐसे लोगों को भर्ती कर ली जो सब्जी अपने अपने जेब के पैसों से नहीं खरीदते, क्या कॉफी कैफे डे पे जो मुख्य अभियुक्त है वो चाय पी रहे थे, छोड़ दिया आपने।
जी। मैम मुद्दे पर आए क्या, मुद्दे पर आए क्या?
लेकिन जी बिल्कुल आइए, मैं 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 बत, मैं
वो जनता को, जनता को बता रहे, मैं कह रहा हूं कि bjp कब से इंतजार इस बात का करने लगी कि विधानसभा के लिए आठ दिन का इंतजार होगा।
देखिए, विधानसभा की बात विधानसभा के पटल में रखेंगे, फिर से प्रूव करेंगे। और इतिहास में पहली बार हुआ कि ऐसी यूनिवर्सिटी जो कागजों में थी, जहां पे कुछ भी काम नहीं हुआ, उसका भी पोल जो है वो वो भारतीय जनता पार्टी ने खोली थी विधानसभा के अंदर। ऑन रिकॉर्ड काम करेंगे। और निश्चित तौर पे जो सरकार ने चार साल का डेटा दिया है, बिल्कुल सही कह रहे थे नरेश जी कि बेरोजगारी का डेटा भी दीजिए, एनसीआरबी की रिपोर्ट का भी डेटा दीजिए, ये बताइए किसानों की कितने किसानों की जमीनें कुर्क हो गई, कितने किसानों ने आत्महत्या कर ली।
जी।
सब टोटलिटी में जब तक आप नहीं देंगे तब तक मुझे लगता है कि वो स्थिति स्पष्ट नहीं होगी।
आप बता दीजिए ना मैम, आंकड़े होंगे आपके पास, बताइए।
बिल्कुल अट्ठारह हजार किसान जो हैं उनकी जो जमीन है वो कुर्क हुई है अभी इन दिनों में। और इससे ज्यादा जो इन्होंने आ, कहा कि गार्गी पुरस्कार के लिए एक लाख स्टूडेंट्स जो है वो अभी तक वेट कर रहे हैं, उनको नहीं मिला है।
जी। अच्छा, कुर्की को रोकने कुर्की को रोकने का कानून कौन लेकर आया संशोधन के माध्यम से?
जनता क्लिनिक,
कौन लेकर आया?
देखिए कानून कोई भी लाए, लेकिन जो क्लेम करते हैं ये कहते हैं पहला बिंदु, देखिए पहला बिंदु मुझे मुझे ये बताइए, घोषणा पत्र का पहला बिंदु क्या था, क्या उसकी पूर्ति हो गई?
अच्छा, देश में कहीं और है ऐसा मैम? देश में कहीं और है जहां कुर्की रुक रही हो इस तरीके से?
इन्होंने जो चौवालीस पेजेस का घोषणा पत्र दिया, जिसको कहा कि एक सरकारी दस्तावेज की तरह इसको रखेंगे, उसका पहला बिंदु कर दिया क्या इन्होंने पूरा?
जी
जब पूर्ति नहीं करेंगे, पहला बिंदु ही नहीं पूरा हुआ है, तो कैसे जनता के बीच में जाएंगे?
जी ठीक है, आरसी चौधरी जी वो सीधा सीधा ही कह रहे हैं किसानों का कर्जा माफ का आपने आंकड़ा तो दिया, लेकिन जो कहा था कि संपूर्ण कर्ज माफी सभी किसानों की होगी वो अभी तक नहीं हुआ, वो दस तक गिनती पूरी नहीं हुई है।
और देखिए छप्पन इक्कीस और फॉर्च्यूनर में जाएंगे अब की बार congress. वो लाइन है वो लिखी हुई, पढ़ने चाहे।
विजेंद्र जी, विजेंद्र जी, आपके माध्यम से Rajasthan की जनता के बीच में तथ्य जाने चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जुमलों के आधार पर बात करे।
जी
मैंने किसी को व्यवधान नहीं डाला, तीन लोगों की जवाब देने, मुझे दो मिनट का अवसर दे दीजिए ताकि मैं आपके तमाम ये बातें कर दूं।
बोलिए सर, बोलिए बोलिए बोलिए।
मैं कह रहा हूं कि Rajasthan की जनता ने ठान लिया है, राज नहीं रिवाज बदलेंगे, और congress ने यह ठान लिया है हम Rajasthan की तस्वीर बदलेंगे। भारतीय जनता पार्टी जिसने बीस हजार स्कूल ने, जहां पे गरीब का बच्चा अपने नजदीकी संस्थान पे जाता था, बंद कर दिया, एक भी प्राइमरी स्कूल नहीं खोला। हमने दो सौ छियासठ प्राइमरी स्कूल खोले, हमने एक हजार चार सौ तिरपन प्राइमरी स्कूल्स को अपर प्राइमरी स्कूल्स के अंदर बदला, जहां पे एमएलए मुख्यमंत्री के पीछे घूमते रहते थे, लेकिन हमने बिना मांगे ये सब चीजें की। ग्यारह सौ सत्ताईस हमने अपर प्राइमरी को सेकेंडरी में प्रमोट किया, दो सौ दस कॉलेज खोले और बयालीस कृषि कॉलेज खोले।
जी
ये शिक्षा के मामले में हमने काम किया।
जी ठीक है सर, आप आप जो गिना रहे हैं ना, टेक्निकल टीम को मैं कहूंगा कि जरा ग्राफिकल सारा चला दीजिए।
ये आयुर्वेद की बात करते हैं, हमने हजार वेलनेस सेंटर खोले, सतहत्तर ब्लॉक पे हॉस्पिटल खोले।
आरसी चौधरी जी, मैं कल से फर्स्ट इंडिया कल से वो पूरा कंपैरिजन चला रहे हैं, मैं अभी भी चलवा देता हूं, लेकिन आप सवाल पे आ जाते हैं सर।
जी हाँ, निश्चित रूप से चला दीजिए ताकि जी
सवाल वो ये कह रहे हैं कि जो कहा गया था कि दस तक की गिनती तक सबके किसानों के कर्जे माफ हो जाएंगे, संपूर्ण कर्ज माफी हो जाएगी, वो अभी तक हुई नहीं है।
हाँ हाँ विजेंद्र जी, मैं कृषि पे जवाब दे,
अच्छा देख लीजिए, जो आंकड़े आप बता रहे हैं हम फिर दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को, पढ़ लेंगे आराम से।
हाँ चला दीजिए।
अब बोलिए सर।
हाँ विजेंद्र जी, मैं कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी जो किसानों के लिए उन्होंने कहा था हम किसान की आमदनी दुगुनी करेंगे, और वो भारतीय जनता पार्टी ने किसान की लागत दुगुनी कर दी, प्रति हेक्टेयर पच्चीस हजार की लागत बढ़ा दी, उसके कृषि पेस्टिसाइड और सब सब पे जीएसटी लगा दिया, उसको जब फर्टिलाइजर था उस पे जीएसटी लगा दिया, डीजल का भाव पचपन रुपए था पिचानवे रुपए कर दिया। congress ने क्या किया? congress ने किसान को एक हजार रुपए प्रति एग्रीकल्चर पे किसान को बिजली पे अनुदान देती है। सात लाख किसानों का बिजली का बिल शून्य आता है। अठहत्तर अठहत्तर लाख किसानों का हमने अनुदान दे रहे हैं।
कब से कब से?
दूसरा मैं कहना चाहूंगा, किसान के लिए अलग से बजट लेके आए, डबल डिजिट में हम बजट लेके आए, दो सौ गुना ज्यादा बजट लेके आए। इन्होंने साढ़े सात सौ किसानों की शहादत की कर्जा कर्जा के लिए।
सर वो सवाल कर रही है कि कर्जा माफी, कर्जा माफी का क्या हुआ? चौथा साल आ गया, अंतिम बजट में आ रहे हैं हम लोग।
हाँ विजेंद्र जी, विजेंद्र जी, भारतीय जनता पार्टी ने जाते समय में इनके मुख्यमंत्री ने चुनावी घोषणा रैलियों के अंदर की थी, पचास हजार का कर्जा माफ करेंगे, चंद लोगों का इन्होंने सर्टिफिकेट बांटे, वो छह हजार करोड़ रुपए हमने दिए, चौदह हजार करोड़ रुपए।
जी अच्छा, जो ये कॉलम है आरसी चौधरी जी, इस कॉलम में रोजगार क्यों नहीं है?
सुन,
इस कंपैरिजन में रोजगार क्यों नहीं है?
आप जवाब तो देने दीजिए ना प्लीज सर, बीच में अगर आप बीच में रोक देंगे तो फिर तो वो जी जी हाँ सवाल कर दीजिए, जवाब तो एक एक प्रश्न का जवाब दे दीजिए, एक जवाब तो दे दीजिए।
बोलिए सर, बोलिए बोलिए। नहीं नहीं, मैं सवाल तो करूंगा ना सर, बीस मिनट की डिबेट है सर, रोजगार का कॉलम क्यों नहीं है इसमें?
देखिए मैं ये कहूंगा कि रोजगार का कॉलम क्यों नहीं है? अगर रोजगार का कॉलम नहीं होता तो मनरेगा के अंदर 125 दिन हमने किए, शहरी इंदिरा मनरेगा रोजगार हम लेके आए, साढ़े तीन सौ लोगों को सरकारी नौकरी, साढ़े तीन लाख लोगों को सरकारी नौकरी हम दे रहे हैं Rajasthan के अंदर। कोई भी देश का ऐसा राज्य हो वहां पे बता दीजिए, एक लाख सत्रह हजार लोगों को हमने नौकरी दी है और एक सवा लाख प्रक्रिया दी है, साढ़े तीन लाख लोगों को हम पांच साल के अंदर देंगे।
दी कितनी अभी तक सर, दी कितनी है? मैं कह रहा हूं रोजगार का कॉलम। जी जी
सुन लीजिए, कृषि का बता दिया, मनरेगा का बता दिया, इन्होंने मनरेगा का पांच सालों के अंदर लगातार बजट घटाते रहे और कहा कि मैं यूपीए की जीती जाती जागती असफलता की इसको स्मारक बना दूंगा। ये इनकी मंशा है ग्रामीण अर्थव्यवस्था को तबाह करने की, बर्बाद करने की।
जी
इसलिए रोजगार के मामले में हमसे पूछ रहे हैं, डबल इंजन की सरकार हरियाणा जो दुनिया के चेहरे पे होता था सबसे बेरोजगारी में, पूछ लीजिए इनसे क्यों हुआ। पैंतालीस साल के अंदर सबसे बेरोजगारी देश में अधिक गई, पूछिए केंद्र के अंदर सरकार है। पंद्रह गत पंद्रह सालों के अंदर सबसे ज्यादा बेरोजगारी की दर आज हिंदुस्तान के अंदर है, पूछिए इनसे। ये ये रोजगार की सृजन की
Rajasthan की बात कर लें सर, Rajasthan की बात कर लें सर।
जी
बात तो करते हैं, प्रधानमंत्री जी ने कहा पांच साल के अंदर साठ लाख लोगों को
Rajasthan की बात नहीं करेंगे,
आरसी चौधरी जी,
नौकरी देंगे
है नहीं बात करने के लिए,
आरसी चौधरी जी सर
मेड इन इंडिया के तहत।
Rajasthan की बात करने के लिए है नहीं
सुन लीजिए, हम
फिर वही सवाल, मेरा
कुछ, है ही नहीं कुछ बात करने
Rajasthan की बात करने के लिए आए,
सवाल फिर वही है
के लिए कुछ है नहीं।
इनसे पूछिए मत, इनसे पूछिए मत,
खत्म हो गया, खत्म हो गया,
संपूर्ण।
पच्चीस सांसद दिए लेकिन इनसे मत पूछिए।
Rajasthan की बात खत्म हो गई है,
हमने
जी
Rajasthan की बात इतना पढ़ के आए थे, खत्म हो गए हैं सर।
Rajasthan के युवाओं को, Rajasthan के युवाओं को एक हजार छह सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, एक हजार छह सौ पचहत्तर करोड़ रुपए हमने लोगों को बेरोजगारी भत्ता दिया। हमने जब बच्चा अनुकृति कोचिंग संस्थान के अंदर शिक्षा फ्री में लेता है, घर से लेके संस्थान तक
एक मिनट
अभी कहाँ
हम फ्री
सर,
चालू हुआ है, कहाँ
ट्रांसपोर्टेशन करते हैं।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट सर।
चालू हुआ है? क्यों झूठ पे झूठ।
एक झूठ पे झूठ, झूठ पे
आरसी चौधरी जी, बेरोजगारी,
अरे अरे सर सर ऐसे गलत
झूठ, आंकड़ों
बेरोजगारी भत्ता,
आंकड़े नहीं
से बताइए, झूठ
एक मिनट, एक मिनट।
दे, गलत आंकड़े नहीं दे, गलत
बताइए,
आरसी
आंकड़े
गलत गलत कौन सा
चौधरी जी,
नहीं दे, गलत आंकड़े।
आंकड़े हैं तो आप प्रश्न उठाइए।
बेरोजगार, बेरोजगारी भत्ते की शर्त क्या है
हम्म शर्त बताइए।
अब शर्त क्या है, मैं जब तथ्य रख रहा हूं, आप बेरोजगारी भत्ते की शर्त क्या है, उसकी शर्त क्या है, जब देश के बीच में तुलनात्मक आंकड़े रख रहे हैं तो यहां से पच्चीस सांसद हुए तो पूछिए bjp से, आप कह रहे हैं बेरोजगारी के अंदर क्यों डबल इंजन सरकार का पूछिए, केंद्र का पूछिए, और जो रोजगार दिए उसका पूछिए।
सर? पूछ रहा हूं ना सर, मैं पूछ रहा हूं किसी, चलिए किसी भी राज्य के साथ कंपेयर कीजिए। योगेंद्र जी, योगेंद्र जी भाई ये अच्छा होता है कि जो जो भी आंकड़े, चाहे वो bjp या congress है, जो अपने हित के हैं वो सब पब्लिक डोमेन में होंगे। लेकिन आपने जो पॉइंट उठाया वाकई में महत्वपूर्ण, मैं इसको बाकायदा विधानसभा की कार्रवाई के हिसाब से आपसे समझना चाहता हूं। क्या ये मैंडेटरी है कि अगर अभिभाषण पर मुख्यमंत्री कुछ कह रहे हैं तो उसका जवाब विधानसभा के अंदर ही दिया जाएगा, bjp बाहर जवाब नहीं दे सकती?
देखिए विजेंद्र जी, भारतीय जनता पार्टी मुख्य विपक्षी दल है।
और भारतीय जनता पार्टी ने चार साल में कितना विपक्षी दल का दायित्व निभाया उनसे पूछना चाहिए। प्रश्न ये है, इसमें कोई शक नहीं है कि देखिए आंकड़े अच्छे हो सकते हैं, उनका इंप्लीमेंटेशन कमजोर है congress सरकार में, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से बार बार ये सवाल हम पूछते हैं राजनीतिक विश्लेषक होने के नाते कि क्या आपने अपना फर्ज निभाया? इसमें कोई शक नहीं, कानून व्यवस्था बहुत अच्छी नहीं है, पेपर लीक हो रहे हैं और बेरोजगारी की दर देश में दूसरे नंबर पर है, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से फिर हम ये सवाल उठाते हैं कि सारे मुद्दे इनको लेकर सड़क पर आप कब उतरे और कितनी बार उतरे? आप क्या सारे विधानसभा के पटल पर जवाब देकर आप फ्री हो जाएंगे? अरे भाई, वो जनता को अगर बता रहे हैं कि मेरे आंकड़े इतने सुदृढ़ हैं तो आप विधानसभा में जवाब देने के पहले जनता के पास क्यों नहीं जाते? वहां पर अपने आप
ठीक
सर एक दिन हुआ है,
विधायकों को दे देंगे वहां पर।
नहीं नहीं, लेकिन मेरा जो
और आपके
जाएंगे उन्होंने,
सवाल है वो
आपके
ये क्या बात है sir?
सवाल अभी भी वहीं खड़ा हुआ है।
भाई आपने विजेंद्र जी,
I don't agree. एक दिन के
नरेश जी, क्या आप इस सवाल का
मैं मैं
अंदर you can't interpret
जवाब दे पाएंगे?
ये विजेंद्र जी मैं
in one day
जी
आखिरी सवाल आखिरी बात कह रहा हूं,
only.
जी
मैं बार बार ये कह रहा हूं आपसे, अगर आपको लगता है बेरोजगारी इतनी दर है तो फिर आप बेरोजगारों को लेकर कितनी बार सड़क पर निकले? आप कहते हैं कानून व्यवस्था इतनी खराब है तो कानून व्यवस्था को लेकर कितनी बार आपने सड़कें जाम
जी
कई बार, कई बार सड़क से स्वतंत्र
की?
सर, दिक्कत यह है ना कि किरोड़ी लाल मीणा जी निकलते रहते हैं,
सर। हाँ, अभी भी बैठे हैं, अभी भी
वो निकलते हैं, लेकिन वो जब निकलते हैं
वो बैठे रहते
बैठे हैं bjp के।
विजेंद्र जी देखिए ना, जब वो निकलते हैं तो
हैं, बाकी ठीक है,
विजेंद्र जी
भारतीय जनता पार्टी के कितने लोग
ठीक है,
इस लिस्ट में जिलों का भी पूछ लीजिए कितने
उसके अंदर होते हैं?
ठीक है
जिले खोले। चौदह साल से मुख्यमंत्री रहे ना हमारे, पहले दो और अभी जिले की लिस्ट नहीं दी इन्होंने कि कितने जिले नए खोले हैं congress के लोगों ने। कोई पैदल चल रहा है, मतलब इनफैक्ट चप्पल नहीं पहन रहा है, किसी ने कहा इस्तीफा दे दूंगा, ये भी पूछ लीजिए, पूछ लीजिए, नहीं पूछ लीजिए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए ना शिक्षा महत्व रखती, ना स्वास्थ्य महत्व रखता, ना सामाजिक सुरक्षा रखती, ना कृषि
जी
शिक्षा के लिए यूनिफॉर्म के पैसे दे नहीं पा रहे आप।
रखता, इनके लिए कोई मायने नहीं रखते। ये मुद्दे इनके लिए आंकड़े गौण है, क्योंकि इन्हें अगर ये लोग शिक्षा की, स्वास्थ्य की, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे तो देश के लोग मुद्दों पे पूछेंगे और भारतीय
शिक्षा में पांचवी का बच्चा हो सेकेंड स्टैंडर्ड का लेवल नहीं है उसका। शिक्षा में भर्तियां पूरी नहीं की, पेपर लीक में रिकॉर्ड, बेरोजगारी में रिकॉर्ड, आप
जी
जनता पार्टी वहां पे बेनकाब हो जाएगी।
क्या दे रहे हैं जनता के बीच में? मालूम है फेलियर
ठीक है सर,
और भारतीय
सरकार।
ठीक है, मेरे पास वक्त की कमी है, ठीक है,
जनता पार्टी बेनकाब होगी तो इन्हें चुनाव के लिए कोई आधार नहीं मिलेगा और ये इस जनता के जनादेश को नहीं स्वीकार रहे। नौ चुनाव सात के अंदर हार गए, दो चुनाव के अंदर इन्हें पार्टी
भाषण
ठीक है नरेश जी,
नंबर तीन और पार्टी नंबर चार की
तैंतीस जिला प्रमुख में
ठीक है
बना
से इक्कीस
सर,
दिया।
जिला प्रमुख bjp के हैं,
इसलिए इन्हें पता होना चाहिए जनता के
आरसी चौधरी जी रुके ना,
ऐसा भी पहली बार हुआ है।
जनादेश को शिरोधार्य करें, जनता ने जो जवाबदेही दी उसका निर्वहन करें।
राखी राठौर जी रुके ना। नरेश जी सर, दो सवाल मेरे आपसे, मैं चाहूंगा कम शब्दों में जवाब दो। पहला तो ये कि क्या ये विधानसभा की कार्रवाई के अंतर्गत है कि भाई मुख्यमंत्री अभिभाषण का जवाब देते हुए अगर कुछ आंकड़े पेश कर रहे हैं तो bjp उसका जवाब बाहर नहीं दे सकती, पहला सवाल। और दूसरा सवाल ये, क्या ये मान लिया जाए कि मुख्यमंत्री ये मान चुके हैं कि अगर अपने कामों को प्रमोट करना है तो फ्रंट फुट पर उनको ही आना पड़ेगा, जबकि जो काम किया गया है ये अलग अलग मंत्रालयों के मंत्रियों को बहुत पहले से करना चाहिए था।
एक ही दिन का समय निकला है सर, मुझे लगता है ये ठीक नहीं है।
देखिए विजेंद्र, ये कहीं नियम नहीं है कि सदन में जो मुद्दे उठाए उनका सदन में जवाब दिया जाए। एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। संयम लोढ़ा विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव लेके आए थे, उनको बोलने का मौका मिला, लेकिन राजेंद्र राठौड़ के लिए स्पीकर ने कोई व्यवस्था नहीं दी थी, उसका इंतजार नहीं किया गया।
जी।
आपको पता होगा कि मीडिया के सामने आके उन्होंने अपना बयान दिया था, अपनी सफाई दी थी।
जब मौका नहीं मिला तो बोलेंगे सर।
तो ऐसा कुछ नहीं है कि सदन की बात जो है वो अगले कार्यवाही तक इंतजार किया जाए।
जी
वैसे भी भाजपा इस मामले में आक्रामक रहती है कि तुरंत उसका जवाब दिया जाए, लेकिन इस बार इन आंकड़ों पर अभी फिलहाल कोई ऐसी आक्रामकता नहीं दिखी।
ठीक है
और जहां तक आपने बात कही है
विजेंद्र जी,
जी।
कि मुख्यमंत्री को फ्रंट फुट पे, तो मुख्यमंत्री तो जब शपथ ली थी, संभवतः इस बार उनको ऐसा लगा होगा कि फ्रंट फुट पे मुझे ही खेलना है, क्योंकि बाकी लोगों का सहयोग मिले या ना मिले जो हम देखने को मिल रहे हैं, तो ऐसे में जो आक्रामकता दिखाई दे रही है वो मुख्यमंत्री की तरफ से ही दिखाई दे रही है।
कल भी जिस तरह से मुख्यमंत्री ने भाषण दिया था, उनकी जो अंदाज था उसे लगाया जा सकता है कि चुनाव जो है वो किस दिशा में जाने वाला है, क्योंकि ये जो आंकड़े पेश किए गए हैं इन आंकड़ों के आधार पे ही लगता है कि वो आगे चुनाव लड़ेंगे और इसके लिए उनको खुद को ही पहल करनी होगी। क्योंकि जहां तक आपने आपका जो, जो लगता है मुझे कि संगठन को लेके, मंत्रियों को लेके, इसका भी आप जानना चाहते होंगे उनका कितना योगदान रहेगा, तो संगठन की मीटिंग में मंत्री और विधायक नहीं पहुंचते, इसका नोटिस उनको मिल गया होगा।
जी
और मंत्रियों की स्थिति क्या है ये प्रश्नकाल में आपने कई अंदाज आपने लगा लिया होगा।
जी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
विजेंद्र।
योगेंद्र जी आपका भी शुक्रिया, आरसी चौधरी जी आपका भी शुक्रिया, राखी राठौड़ आपका भी शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। आंकड़े जनता के बीच में आने चाहिए, जनता को ये पता तो होना चाहिए कि कौन सी सरकार क्या कुछ कर रही है। हालांकि अपने अपनी सरकारों के अलग-अलग पैरामीटर होते हैं, हो सकता है bjp आए तो वो किसी अलग दिशा में काम करे, congress किसी और अलग दिशा में काम करे, लेकिन एक हेल्दी कन्वर्सेशन से जनता को ये पता जरूर चलता है कि उनके लिए कौन क्या कर रहा है। और हुकूमत तभी आती है जब हकीकत में जमीन पर सबका आपस में सामना हो। नमस्कार।